नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका मैक्रो इकोनॉमिक्स की इस क्लास में। आज हम चर्चा करने वाले हैं Keynesian आय और रोजगार के सिद्धांत की। तो साथियों, इन्होंने जो classical model of employment and output था उसकी कड़ी आलोचना की और उसके बाद अपना खुद का एक मॉडल प्रस्तुत किया था। जॉन मेनार्ड कीन्स शास्त्रीय मैक्रो अर्थशास्त्र के या परंपरागत जो समष्टि अर्थशास्त्र था उसके मुख्य आलोचक थे। इन्होंने अपनी पुस्तक general theory of employment, interest and money जो कि 1936 में प्रकाशित हुई थी, उसमें बाजार से का जो बाजार नियम था उसको सिरे से खारिज कर दिया और कहा कि आपूर्ति अपनी मांग पैदा नहीं करती है। उन्होंने एस पीगू के विचारों की भी कड़ी आलोचना की, जो कहते हैं कि वास्तविक मजदूरी दर में कटौती करके अर्थव्यवस्था में बेरोजगारी की समस्या को समाप्त किया जा सकता है, रोजगार को बढ़ाया जा सकता है। उन्होंने इस विचार का भी विरोध किया कि बचत और निवेश को ब्याज दर में बदलाव के द्वारा बराबर किया जाता है। इसके अतिरिक्त अर्थव्यवस्था में पूर्ण रोजगार की धारणा यथार्थवादी नहीं है। इनका मानना था कि जो सामान्य तौर पर अर्थव्यवस्थाओं में पूर्ण रोजगार की स्थिति नहीं पाई जाती है। तो ये सब बातें कीन्स ने पुराने जो क्लासिकल मॉडल है उसकी आलोचना में कही और कहा कि जब तक अर्थव्यवस्था सुचारू रूप से चल रही थी तब तक समग्र अर्थव्यवस्था के इस शास्त्रीय विश्लेषण को, जो परंपरागत विश्लेषण को, उसको किसी तरीके का कोई गंभीर विरोध का सामना नहीं करना पड़ा था। हालाँकि 1930 की महामंदी ने बढ़ती बेरोजगारी, राष्ट्रीय आय को घटाना और कीमतों में गिरावट और बहुत सारी फर्में जो है विफल रहने लगी और इसकी समस्याओं की गहनता बढ़ने लगी। तो शास्त्रीय मॉडल ये सोचने समझाने में विफल रहा कि इस अवसाद या मंदी की स्थिति से कैसे बाहर निकला जाए। यह वह समय था जब जे एम कीन्स ने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक जनरल थ्योरी लिखी और उन्होंने 1930 के महामंदी के स्पष्टीकरण और इस समाधान के उपाय समझाए। उन्होंने आय और रोजगार का अपना सिद्धांत भी इसी पुस्तक में प्रस्तुत किया, जिसकी चर्चा हम आगे करने जा रहे हैं। तो कीन्स के अनुसार अल्पकाल में राष्ट्रीय आय का स्तर और इसलिए रोजगार का स्तर देश के समग्र मांग और समग्र आपूर्ति से निर्धारित होता है। राष्ट्रीय आय का संतुलन वहाँ होता है जमा जहाँ पर समग्र मांग समग्र आपूर्ति के बराबर होती है। इस स्तर को या इस संतुलन स्तर को प्रभावी मांग का बिंदु भी कहा जाता है। तो इस स्तर पे जो मांग होगी, जहाँ पे आ, समग्र आपूर्ति समग्र मांग के बराबर होती है, तो इस समग्र इस समग्र मांग के इस स्तर को प्रभावी मांग भी कहा जाता है। तो ये कॉन्सेप्ट जो था प्रभावी मांग का, वो कीन्स ने दिया था। तो प्रभावी मांग उस समग्र मांग या कुल व्यय को उपभोग व्यय प्लस निवेश व्यय का प्रतिनिधित्व करती है, जो समग्र आपूर्ति के बराबर होता है। तो ये इनकी एक डिफरेंट कॉन्सेप्ट दिया प्रभावी मांग का। दूसरे शब्दों में प्रभावी मांग समग्र मांग यानी कि consumption plus investment C plus I और समग्र आपूर्ति सी प्लस एस यानी कि कंजम्पशन प्लस सेविंग के बीच संतुलन को प्रदर्शित करता है। यह संतुलन की स्थिति यानी कि प्रभावी मांग की स्थिति बताती है कि उद्यमियों में न तो अब उत्पादन को बढ़ाने की प्रवृत्ति है और न ही उत्पादन में कटौती करने की प्रवृत्ति है। तात्पर्य यह है कि राष्ट्रीय आय और रोजगार जो प्रभावी मांग के अनुरूप होती है, राष्ट्रीय आय और रोजगार के संतुलन स्तर को व्यक्त करती है।
आय और रोजगार के शास्त्रीय सिद्धांत के विपरीत आय और रोजगार के Keynesian सिद्धांत में इस बात पर जोर दिया गया है कि रोजगार का संतुलन स्तर आवश्यक रूप से पूर्ण रोजगार स्तर का नहीं होता है। यह पूर्ण रोजगार स्तर से कम भी हो सकता है और पूर्ण रोजगार स्तर से ऊपर या अधिक भी हो सकता है। तो जो कीन्स का नया रोजगार का मॉडल है उसमें आय के निर्धारण किस तरीके से होते हैं, क्या-क्या तत्व हैं। तो प्रभावी मांग के जो निर्धारक तत्व हैं और राष्ट्रीय आय के रोजगार के संतुलन के समान स्तर पर समग्र मांग और आपूर्ति हैं। तो समग्र मांग और आपूर्ति जहाँ पे मिलते हैं, जहाँ बराबर होते हैं, वहाँ राष्ट्रीय आय का संतुलन स्तर निर्धारित होता है। तो पहले देखते हैं समग्र मांग क्या है, सकल मांग क्या है, जिसको सी प्लस आई से व्यक्त किया जाता है। समग्र मांग या सकल मांग से आशय उपभोक्ताओं, फर्मों, सरकारों द्वारा उपभोग तथा निवेश पर किए गए समस्त व्ययों के योग से होता है। यह किसी अर्थव्यवस्था में उत्पादित अंतिम वस्तु और सेवाओं की विभिन्न कीमतों और निश्चित समयावधि में मांगी जाने वाली मात्रा के मौद्रिक मूल्य को व्यक्त करता है। समग्र मांग वक्र एडी, जिसको हम एडी से व्यक्त करते हैं, सी प्लस आई, ये दर्शाता है कि रोजगार का स्तर बढ़ने के साथ साथ उत्पादन का स्तर भी बढ़ता है, जिससे मांग की समग्र माल, माल की समग्र मांग सी प्लस आई भी बढ़ती है। तो इस प्रकार से ये जो वक्र होगा, समग्र मांग जो है वो प्रत्यक्ष रूप से राष्ट्रीय आय के स्तर पर और अप्रत्यक्ष रूप से रोजगार के स्तर पर निर्भर करेगी, और जो एडी वक्र होगा वो धनात्मक ढाल वाला बनेगा रोजगार स्तर के साथ में। इसी तरीके से सकल आपूर्ति या समग्र आपूर्ति को देखते हैं, जो, जो कि सी प्लस एस को व्यक्त करती है। समग्र आपूर्ति एक अर्थव्यवस्था में सभी उत्पादक फर्मों द्वारा एक निश्चित समयावधि में विभिन्न कीमतों पर बेची जाने वाली अंतिम वस्तु और सेवाओं की मात्रा के मौद्रिक मूल्य को व्यक्त करती है। तो एक साल निश्चित समयावधि में जो कितनी वस्तु और सेवाएँ उत्पादक फर्मों द्वारा विभिन्न कीमतों पर सप्लाई की जाएगी, आपूर्ति की जाएगी, उनका जो मौद्रिक मूल्य है उसको व्यक्त करता है समग्र आपूर्ति वक्र। समग्र आपूर्ति मूल्य वह न्यूनतम राशि है जिसे उद्यमियों को निश्चित संख्या में रोजगार, श्रमिकों के रोजगार द्वारा उत्पादित उत्पादन की लागतों को पूरा करने के लिए दिया जाना आवश्यक होता है, उनको मिलना ही चाहिए, नहीं तो वो प्रोडक्शन नहीं करेंगे। समग्र आपूर्ति ओएस द्वारा निरूपित की जाती है क्योंकि इसका एक भाग उपभोग तथा दूसरा भाग बिना बिके हुए माल इन्वेंट्री, जिसको कि सेविंग भी कहा जाता है, के रूप में रखा जाता है। समग्र आपूर्ति वक्र सी प्लस एस यह दर्शाता है कि इसके साथ साथ जैसे जैसे रोजगार बढ़ेगा तो आपका उत्पादन का स्तर भी बढ़ेगा, जिससे कि कुल आपूर्ति में वृद्धि होती है। तो यह भी एक धनात्मक ढाल वाला वक्र होता है। इस प्रकार समग्र आपूर्ति वक्र अर्थव्यवस्था के सकल उत्पादन कार्य के माध्यम से समग सकल उत्पादन फलन के माध्यम से रोजगार के स्तर पर निर्भर करता है। इसे 45 डिग्री रेखा द्वारा भी व्यक्त किया जाता है। इस रेखा के सापेक्ष नियोजित समग्र उत्पादन नियोजित समग्र व्यय के बराबर होता है। तो 45 डिग्री का क्यों रखा जाता है? क्योंकि 45 डिग्री जो रेखा है उसके सापेक्ष हम देखेंगे तो नियोजित समग्र उत्पादन होगा वो नियोजित समग्र व्यय के अनिवार्य रूप से बराबर होता है।
और ये माना जाता है कि अर्थव्यवस्था पूर्ण रोजगार स्तर से नीचे काम कर रही है, अतः समग्र मांग में भी जितनी वृद्धि होगी समग्र उत्पादन उतना ही बढ़ जाएगा और कीमतों में कोई वृद्धि नहीं होगी। तो ये पूर्ण रोजगार से कम स्तर का एक स्थिति अर्थव्यवस्था की है। रोजगार रोजगार और आय के स्तर का निर्धारण कैसे होता है? तो कीन्स के अनुसार राष्ट्रीय आय और रोजगार के संतुलन का स्तर समग्र मांग वक्र एडी और समग्र पूर्ति वक्र एएस की पारस्परिक क्रिया से निर्धारित होता है। एडी और एएस के कटान बिंदु द्वारा आय का संतुलन स्तर आवश्यक रूप से पूर्ण रोजगार स्तर को अंकित नहीं करता है। तो ये जहाँ पे भी काटेंगे वहाँ संतुलन स्तर होगा, लेकिन जरूरी नहीं है कि वो पूर्ण रोजगार स्तर का ही हो। समग्र मांग और समग्र आपूर्ति के बीच संतुलन की स्थिति पूर्ण रोजगार के स्तर से नीचे या ऊपर हो सकती है, जैसा कि नीचे वक्र में दिखाया गया है। नीचे चित्र देखेंगे अपन नेक्स्ट स्लाइड में। आकृति बत्तीस पॉइंट तीन में समग्र मांग वक्र सी प्लस आई और बिंदु ई वन पर समग्र आपूर्ति वक्र ओ एस को काटता है, जो कि प्रभावी मांग का बिंदु है। बिंदु ई वन पर राष्ट्रीय आय का संतुलन ओ वाई वन है। आइए हम मान लें कि ओ वाई वन आय स्तर का वो स्तर है जहाँ पे काम करने वाले कुछ लोगों को रोजगार नहीं मिल पाता है, उनको अवशोषित नहीं किया जाता है। इसका मतलब यह है कि ये पूर्ण रोजगार स्तर से कम का संतुलन स्तर है। तो ये आप सामने चित्र देख पा रहे हैं, इसमें सी प्लस आई जो है वो एग्रीगेट डिमांड है और जो सी प्लस एस वाली रेखा है वो हमारी एग्रीगेट सप्लाई है, एग्रीगेट सप्लाई ए एस है। तो ये दोनों ई बिंदु पर काट रहे हैं, ई वन बिंदु पर। तो ये ई वन बिंदु जो है वाई वन आय का स्तर निर्धारित कर रहा है, ओ वाई वन। तो ये पूर्ण रोजगार स्तर से कम है, जबकि पूर्ण रोजगार स्तर वाई टू है। अब मान लीजिए कि बेरोजगार श्रमिकों को रोजगार दिया जाता है, तो हमारा जो एग्रीगेट डिमांड कर्व है उसमें गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर की वजह से C plus I plus G मिल करके वो ऊपर खिसक जाता है और सी प्लस एस को वो ई टू बिंदु पे काट रहा है। तो उस पर जो वाई आई का निर्धारण होगा वाई टू, तो ये वाई टू स्तर है पूर्ण रोजगार का स्तर, यहाँ पे कोई भी श्रमिक बेरोजगार नहीं होता है। तो इस तरीके से गवर्नमेंट स्पेंडिंग करके, सरकार द्वारा व्यय करके, हमारे समग्र मांग को बढ़ा करके और जो बेरोजगार लोग हैं उनके लिए रोजगार सृजित किए जाने की संभावना कीन्स ने बताई थी। तो इसको हम देखते हैं कि भाई गोमान मंदी की स्थिति में किस प्रकार से सरकार द्वारा व्यय बढ़ा करके और मंदी की स्थिति से अर्थव्यवस्था को बाहर निकाला जा सकता है। तो यही यहाँ देखा गया है कि अर्थव्यवस्था में जब गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर होता है तो समग्र मांग जो है C plus I plus G से ऊपर खिसक जाती है। इसके परिणामस्वरूप अर्थव्यवस्था अब निम्न संतुलन बिंदु ई वन से उच्च संतुलन बिंदु ई पर पहुँच जाती है, जहाँ पर कि ओ वाई टू अब पूर्ण रोजगार स्तर के साथ आय का नया संतुलन स्तर को व्यक्त करता है और ई टू बिंदु अर्थव्यवस्था के पूर्ण रोजगार संतुलन के बिंदु है। इस प्रकार वही बात कि सरकारी खर्च पूर्ण रोजगार स्तर प्राप्त करने के लिए मदद करता है यदि राष्ट्रीय आय का संतुलन पूर्ण रोजगार स्तर से कम हो तो। और अगर ये इससे ऊपर होता है तो इसका मतलब ये होता है कि उत्पादन केवल मौद्रिक माप को बढ़ा रहा है, यानी कि जो उत्पादन है उसका केवल मौद्रिक मूल्य बढ़ रहा है, कीमतें बढ़ रही हैं, लेकिन वास्तविक उत्पादन पूर्ण रोजगार स्तर से ऊपर किसी भी स्थिति में बढ़ ही नहीं सकता, क्योंकि जो साधन है वो पूर्णतः काम में आ रहे हैं और उसके बाद अगर मांग में वृद्धि होगी तो वो केवल कीमतों में वृद्धि करेगी, क्योंकि उत्पादन पूर्ण रोजगार स्तर पर पहले से ही है।
अब हम देख लेते हैं प्रभावी मांग का महत्व क्या है। तो प्रभावी मांग का कॉन्सेप्ट जो है वो कीन्स ने दिया और इसके बाद महत्वपूर्ण योगदान है समष्टि अर्थशास्त्र में। तो पहला है रोजगार का निर्धारक। प्रभावी मांग देश में रोजगार के स्तर को निर्धारित करती है। प्रभावी मांग बढ़ेगी तो रोजगार भी बढ़ेगा और जब प्रभावी मांग में गिरावट आएगी तो रोजगार का स्तर भी घट जाएगा। तो ये रोजगार का प्रमुख निर्धारक तत्व है। से का बाजार नियम गलत है। तो प्रभावी मांग के सिद्धांत की सहायता से ही से के बाजार नियम को गलत सिद्ध साबित किया जा चुका। प्रभावी मांग की अवधारणा के अनुसार जो कुछ भी अर्थव्यवस्था में उत्पन्न होता है वो स्वचालित रूप से या अपने आप से पूरा खप नहीं जाता है, खपत उपभोग नहीं होता है, बल्कि उसका कुछ हिस्सा इन्वेंट्री के रूप में बचा लिया जाता है। परिणाम स्वरूप जो है पूर्ण रोजगार स्तर पर अर्थव्यवस्था नहीं रह पाती है, नहीं रह पाती है और पूर्ण रोजगार से कम स्तर पर काम कर रही होती है। इसी प्रकार से निवेश की भूमिका बताता है। प्रभावी मांग का सिद्धांत बताता है कि पूर्ण रोजगार स्तर प्राप्त करने के लिए वास्तविक निवेश आय और खपत के बीच के अंतर के बराबर होना चाहिए। यानी कि अगर आय ज़्यादा है और खपत नहीं हो रही है तो जो हिस्सा बच गया है, आय का खपत नहीं हुआ है, उसके बराबर निवेश नहीं किया जाएगा तो प्रभावी मांग घट जाएगी और उस देश में बेरोजगारी की स्थिति उत्पन्न हो जाएगी। तो रोजगार का विस्तार करना है तो आपको खपत और आय का अंतर जो है उसको निवेश के बराबर करना होगा। नेक्स्ट है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था। तो प्रभावी मांग का सिद्धांत यह भी स्पष्ट करता है कि जब अमीर समुदाय वाली अर्थव्यवस्था होती है वहाँ पे आय और उनके उपभोग व्यय में खर्च बड़ा अंतर पाया जाता है। यदि इस अंतर को भरने के लिए आवश्यक निवेश नहीं किया गया तो इससे प्रभावी मांग में कमी आ जाएगी और परिणामस्वरूप देश में बेरोजगारी की स्थिति पैदा हो जाएगी। तो ये पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की कमियों को भी उजागर करता है। अब बात कर लेते हैं Keynesian सिद्धांत की आलोचनाओं की। तो 1970 के मध्य से Keynesian सिद्धांत की मुद्रावादी अर्थशास्त्रियों ने तीखी आलोचना की। मिल्टन फ्रीडमैन, जो कि मौद्रिक अर्थशास्त्रियों के प्रवक्ता हैं, मैन मुख्य मौद्रिक अर्थशास्त्री हैं, वो कीन्सियनवाद को सिरे से खारिज करते हैं और सामान्य मूल्य स्तर में वृद्धि के स्पष्टीकरण के लिए मुद्रावादी जो अर्थशास्त्री है वो पुराने शास्त्रीय सिद्धांत पर, क्लासिकल थ्योरी पर वापस लौटते हैं और कहते हैं कि मुद्रास्फीति सदैव और सर्वत्र एक मौद्रिक घटना है। जो किसका कहना था पहले तो मुद्रावादियों के पहले क्लासिकल अर्थशास्त्री ये बात मानते थे और अब मुद्रावादियों ने वापस से ये बात कही। मुद्रावादियों का मानना था कि जेएम कीन्स ने समग्र मांग के निर्धारकों पर अत्यधिक बल दिया, जबकि समग्र आपूर्ति के निर्धारक तत्वों की उन्होंने अत्यधिक उपेक्षा की, उनको ध्यान में ही नहीं रखा। मुद्रावादियों ने आर्थिक आपूर्ति पक्ष की नीति को प्रोत्साहित किया, यानी कि सप्लाई साइड की जो नीति है, पॉलिसी है, उसको प्रमोट किया। इस प्रकार बेरोजगारी और मुद्रास्फीति की समस्याओं को हल करने के लिए मुक्त उद्यम अर्थव्यवस्था यानी कि फ्री एंटरप्राइज इकोनॉमी की उन्होंने बात की कि भाई इकोनॉमी को फ्री रखा जाना चाहिए, गवर्नमेंट का इंटरफेरेंस उसमें मिनिमम रखा जाना चाहिए। जे आर हिक्स ने कीन्स के जनरल थ्योरी को अवसाद अर्थशास्त्र के रूप में वर्णित किया। तो उन्होंने कहा कि ये जो जे आर जे एम कीन्स है, उनकी जो पॉलिसी रिकमेंडेशंस है या जो उनकी नीतियाँ हैं वो केवल मंदी की स्थिति में सरकार के इंटरफेरेंस की वजह से काम करती हैं, बाकी अगर दूसरी स्थितियाँ होती है तो वहाँ जे एम कीन्स की पॉलिसी काम नहीं करती है। इसके अलावा जनरल थ्योरी ऑफ की जो कीन्स की जनरल थ्योरी किताब है, वो विकसित अर्थव्यवस्थाओं पर ही लागू होती है। कम विकसित अर्थव्यवस्थाओं में नीतिगत उद्देश्यों के लिए कीन्स की अवधारणाएँ बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं हैं। तो ये हुआ आपका कीन्स का आउटपुट और employment थ्योरी। धन्यवाद।